दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। मैं हूँ उर्मिलेश। जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ऐसा लगता है कि न जाने किधर ईडी चली जाएगी विपक्षी खेमे में, कहां पर सीबीआई छापा मार देगी, कहां पर IT का कोई पूछताछ हो जाएगी, लेकिन ये सब विपक्षी खेमे में ही हो रहा है। यानी विपक्ष के नेता निशाने पर हैं जितनी केंद्रीय एजेंसियां हैं। तो अगर ये कहा जाए कि इस वक्त भारत में पिछले 8-9 सालों से सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिव जो एजेंसीज हैं उनका काम सिर्फ और सिर्फ विपक्षी नेताओं की धरपकड़, उनको ऐंठना, उनको बेहाल करना, राजनीतिक रूप से सरेंडर करने के लिए माहौल तैयार करना, दबाव बनाना, ये रह गया है, या फिर जो मौजूदा सत्ता से असहमत प्रोफेशनल्स हैं, जो राजनीतिक भले न हों, कोई लेखक, बुद्धिजीवी या कोई एजेंसी चलाने वाले लोग या कोई एनजीओ चलाने वाले लोग, इस तरह के लोगों पर एजेंसीज की नज़र रहती है। लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है कि इन एजेंसीज की नज़र उन लोगों पर नहीं होती है जिनके बारे में माना जाता है कि सत्ता में रहने वाले लोग ज़्यादा अपने देश में या पाकिस्तान में या बांग्लादेश, इस तरह के जो आसपास के देश हैं, इनके बारे में एक आम धारणा है कि जब कभी सत्ता में जो पार्टी रहती है, जो नेता रहते हैं, दरअसल ज़्यादा कमाई वही करते हैं। एक परसेप्शन है। कांग्रेस रिजीम में हम लोगों ने देखा, हम तो उस वक्त भी जर्नलिस्ट के तौर पे काम कर रहे थे जब देश में एक छत्र कांग्रेस का राज था, तो माना जाता था कि भाई कांग्रेस की जो सत्ता है, इसके जो किरदार, इसके जो नेता हैं, वो उन पर करप्शन के ज़्यादा एलिगेशन होते थे और जांच भी होती थी। कई बार जांच में वो पकड़े जाते थे, कई बार छूट जाते थे, ऐसा भी होता था। लेकिन ये पहली रिजीम है स्वतंत्र भारत की जिसमें कोई भी नेता इसका, सत्ताधारी दल का विधायक भी कभी एजेंसियों के हत्थे नहीं चढ़ता। एजेंसियां कभी इनका पीछा नहीं करती। अगर कभी गलती से भी पीछा कहीं किया या कहीं कोई मौका मिल गया जिसमें कि कोई उनके नेट में आ सकता है, उनके जाल में आ सकता है, तो प्रबंध इस तरह का कर लिया जाता है, तत्काल ऐसा प्रबंध कर लिया जाता है कि कोई कुछ आगे ना कर सके। अब कर्नाटक का मामला बिल्कुल सामने है, वहां तो कैश पकड़े गए, कैश, रिश्वत पकड़, रिश्वत लेते लोग पकड़े गए, लेकिन कहीं कुछ हुआ कुछ नहीं, और अब खामोश कर दिया गया है सबको। तो कुल मिलाकर एक अजीब किस्म का प्रबंधन है।
तो दोस्तों, लेकिन हम इस ब्यौरे में नहीं जाएंगे, ये ब्यौरा हम पहले भी दे चुके हैं। और आप टेलीविजन पर जो एक केवल यही खबर चलाता है कि कैसे भारत का विपक्ष जो है करप्ट है और सिर्फ और सिर्फ सारा कसूर उसी में है, इसलिए एजेंसियां उसके पीछे पड़ी हैं और उनकी नज़र में जो सत्ताधारी दल है उसमें सभी लोग दूध के धुले हुए हैं, भ्रष्टाचार सिर्फ विपक्ष में है। लेकिन दोस्तों, कुछ बातें बतानी आज जरूरी हैं बहुत संक्षेप में। इसके बाद हम फिर जाएंगे इस पूरे घटनाक्रम की राजनीतिक समीक्षा पर, राजनीतिक व्याख्या पर। अभी जब आपसे बात मैं कर रहा हूं तो के कविता जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री की सुपुत्री हैं, स्वयं एक बहुत ही आ, कारगर, बहुत ही समर्थ किस्म की राजनेता हैं, वो बोलती भी बहुत अच्छा हैं, हिंदी, अंग्रेजी और तेलुगु तीनों पर उनका अधिकार है। आई मीन कुल मिलाकर वो कनिमोझी की तरह, जैसे कनिमोझी हैं डीएमके की बहुत ही आ, समझदार और बहुत ही सुचिंतित, आर्टिकुलेट आई मीन एक लीडर के तौर पे उनको माना जाता है, सुप्रिया सुले को माना जाता है। तो ये तीन महिलाएं आमतौर पे काफ़ी चर्चित रहती हैं कि ये बहुत अच्छा बोलती हैं, अच्छी समझ है, उनमें के कविता भी हैं। इनके इनको आज ईडी ने बुलाया है और ये ईडी के यहाँ सुनवाई इनकी चल रही है, इनसे पूछताछ जारी है। ये एक कहानी आज की है। और दूसरी कहानी यह है कि तेजस्वी को कल घंटों तक उनकी पत्नी जो प्रेग्नेंट हैं, जो जिनको बच्चा होने वाला है और उनकी तबीयत भी नाशाद रहती है, उनको घंटों पूछा गया, घंटों उनके यहाँ छापेमारी हुई और छापेमारी के बाद कई घंटे के बाद जब उनको वहाँ से छोड़ा गया, उनके घर से सीबीआई बाहर आई, तो उनकी पत्नी को वाकई तबीयत उनकी खराब हो गई, उनको हॉस्पिटलाइज कराना पड़ा। और आज सीबीआई सवेरे सवेरे उनको बुलाई तेजस्वी को, तो तेजस्वी ने बताया कि वो अपनी पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर परेशान है और उनको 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 डॉक्टर की ज़रूरत है, ऐसी स्थिति में हम नहीं आ पाएंगे। तो उन्होंने उनको मोहलत मिली है या मिली होगी ऐसा मानकर चल रहे हैं हम तो, लेकिन इसके बारे में डिटेल्स अभी नहीं आए हैं। तो ये स्थिति है। और 24 जगहों पर कल यानी 10 मार्च को छापेमारी हुई और उसमें ज़्यादा वे जगहें थीं जो आरजेडी के जो अध्यक्ष हैं लालू प्रसाद यादव, उनके परिजनों की हैं, उनके समर्थकों की हैं, उनके परिवार वालों की हैं। और इसको लेकर जबकि आप जानते हैं कि उनको वर्षों वर्ष से पीछे उनके पड़ी हुई है सरकार, और इसके पहले की भी सरकारों में उनकी स्थिति वो थी, काफ़ी ख़राब थी, लेकिन इस सरकार ने तो उनका बिल, बिल्कुल जीना ही एक तरह से मुश्किल कर दिया है। और अभी जब वो सिंगापुर से सर्जरी करा कर लौटे तो भी उनके उनके साथ पूछताछ की गई, जबकि अगर डॉक्टरी लिहाज से देखा जाए तो इसको रोका जा सकता था कुछ समय के लिए। लेकिन दोस्तों, इसके बावजूद भी लालू प्रसाद ने क्या लिखा है, क्या कहा है, वो जरूर मैं आपको सुनाना चाहता हूं। लालू प्रसाद कह रहे हैं, हमने आपातकाल का काला दौर भी देखा है, हमने वो आपातकाल इमरजेंसी हमने वो लड़ाई भी लड़ी थी। आधारहीन प्रतिशोधात्मक मामलों में आज मेरी बेटियों, नन्हे मुन्ने नातियों और गर्भवती पुत्रवधु को भाजपाई ईडी ने पंद्रह घंटों से बैठा रखा है। क्या इतने निम्न स्तर पर उतरकर बीजेपी हमसे राजनीतिक लड़ाई लड़ेगी? क्वेश्चन मार्क। फिर आगे वो कहते हैं, संघ और भाजपा के विरुद्ध मेरी वैचारिक लड़ाई रही है। संघ मतलब आरएसएस। संघ और भाजपा के विरुद्ध मेरी वैचारिक लड़ाई रही है और रहेगी। इनके समक्ष मैंने कभी भी घुटने नहीं टेके हैं और मेरे परिवार एवं पार्टी का कोई भी व्यक्ति आपकी राजनीति यानी बीजेपी आरएसएस की राजनीति के समक्ष नतमस्तक नहीं होगा। ये उस व्यक्ति की आवाज है जो बेहद कठिनाइयों, चुनौतियों और परेशानियों में पिछले काफी समय से घिरे हुए हैं। इसके बावजूद वो ये कह रहे हैं कि हम आपसे झुकने वाले नहीं हैं आपके सामने, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए। तो ये लालू प्रसाद हैं और लालू प्रसाद के सुपुत्र तेजस्वी यादव जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, जब ये केस 2004-9 का है, जिसको नौकरी के बदले जमीन हथियाने का केस कहा जाता है, जब ये केस का आ, ये जो मामला है उस वक्त उनकी उम्र बहुत कम थी। उनकी उम्र जो है वो वाकई वो किशोर थे और उनको भी इस केस में फंसाया जा रहा है या फंसाने की कोशिश की जा रही है। ये केस पहले शुरू किया गया था, काफ़ी पहले, कई साल पहले, फिर ये बंद हो गया था। अब जब 2024 के चुनाव की तैयारी हो रही है, 2023 में बहुत सारी बहुत सारे स्टेट्स में चुनाव हैं, तो ये फिर ऐसा लगता है कि अपोजिशन के खिलाफ ये मामला खोल दिया गया है, जिसमें बिहार के नेता भी अपोजिशन के शामिल हैं। जैसे के कविता का जो पूरा का पूरा मामला है वो तेलंगाना, तेलंगाना में चुनाव है इसी साल, तो तेलंगाना के चुनाव के मद्देनजर ये मामला खोल दिया गया है। तो ठीक उसी तरह से दोस्तों मेरा ये कहना है कि बिहार में भी अगले चुनाव के मद्देनजर लोकसभा के खासकर ये ये ऐसा लगता है कि ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जो है उसी से निर्धारित है। अगर देखें आप एक बहुत दिलचस्प बात कि भारतीय जनता पार्टी को इतने सालों से सरकार है, मजबूत सरकार है, उसके पास मेजॉरिटी है, प्रचंड बहुमत है बल्कि कहिए तो, लेकिन इसके बावजूद वो कॉन्फिडेंस उसमें क्यों नहीं है कि इस तरह से विपक्ष को बेहाल किए बगैर क्या वो चुनाव नहीं जीत सकती? क्या वो अपने अच्छे कामों के बल पर चुनाव नहीं जीत सकती?
क्या उसके परफॉर्मेंस गवर्नेंस का जो इशू है, जैसे वो कहती है कि हमने विकास काफी किया है, तो विकास के आधार पर, अपने गुड गवर्नेंस के आधार पर, कम्युनल हार्मोनी अगर वो मेंटेन करने का दावा करती है कि उसकी सरकार में दंगे नहीं होते, ऐसा भी दावा किया गया है, तो क्या इन उपलब्धियों पर वो चुनाव लड़ने का उसको विश्वास क्या नहीं है? तो आखिर क्या वजह है कि वो विपक्ष के खिलाफ हाथ धोकर पड़ी है? जहां भी देखती है कि कोई विपक्षी नेता, विपक्षी दल घुटने नहीं टेक रहा है, उसके साथ कंप्रोमाइज नहीं कर रहा है, उसको चुनाव जीतने के लिए मैदान साफ नहीं कर रहा है। कई ऐसे विपक्षी दल हैं दोस्तों जो भारतीय जनता पार्टी से इतने डरे रहते हैं कि उनके लिए बाकायदे मैदान छोड़ देते हैं, और बीजेपी भी उनके साथ सदाशय होती है कि उनको थोड़ा बहुत सीटें जिता देती है। लेकिन जो लोग आमने सामने की लड़ाई लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, ऐसा लगता है कि बीजेपी उनको नहीं छोड़ेगी। तो ये अगर देखा जाए पिछले दो चुनावों को के दौरान कैसे हर चुनाव में उनकी स्ट्रेटजी चुनाव जीतने के लिए बदलती रही है, इस पर हम आज अपनी एक राजनीतिक व्याख्या आपके सामने रखना चाहते हैं। दोस्तों 2014 का जो चुनाव था आपको याद होगा, 2013 से ही 2013 से ही भारतीय जनता पार्टी के नेता और खासकर नरेंद्र मोदी जी, जो उन दिनों गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, उनका सबसे बड़ा नारा क्या था? सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास। और साथ में जोड़ा जाता था विकास कैसा, तो गुजरात मॉडल। यानी गुजरात मॉडल, गुजरात जिस तरह का विकसित हुआ है, विकसित हुआ है उनके मुताबिक, है, तो हम वैसा विकास पूरे देश का करेंगे, ये बात कही जाती थी। और 2014 का चुनाव विकास के नारे पर, गुजरात मॉडल के नारे पर भारतीय जनता पार्टी ने जीत लिया। नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन गए। लेकिन 2019 में विकास की कोई समीक्षा चुनाव के दौरान नहीं की सरकार ने। 2019 में उनको बताना चाहिए था सरकार को कि हमने विकास कितना दिया। 2014 के नारे के हिसाब से हमने बिहार को कितना विकास दिया, यूपी को कितना विकास दिया, तेलंगाना को कितना विकास दिया, आंध्र को कितना दिया। खैर वो तो पहले से ही विकसित हैं, लेकिन जो विकसित राज्य नहीं है, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ या अन्य मध्य प्रदेश, इन राज्यों में कितना उसने केंद्र सरकार के नाते केंद्रीय केंद्रीय परियोजनाओं को, केंद्रीय सहायता को कितना आगे बढ़ाया, ये ब्यौरा रखना चाहिए था। लेकिन उन्होंने किस चीज पर चुनाव लड़ा 2019 का? बिल्कुल एजेंडा बदल गया। 2019 में पुलवामा और इसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक और पुलवामा, इन्हीं दो चीजों पर चुनाव लड़ा गया और पूरे देश में एक माहौल ऐसा पैदा कर दिया गया कि जैसे भारत पर बहुत बड़ा खतरा है और भारत नाम के इस महादेश को कोई बचा सकता है तो वो भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता नरेंद्र मोदी जी ही केवल बचा सकते हैं। तो दोस्तों, अब आपसे मैं ये कहना चाहूंगा कि इस देश में आप देखिए, ईडी, CBI, IT, जैसा मैंने पहले कहा कि किसी और जगह नहीं जा रही है सिवाय विपक्षी खेमे को छोड़कर। अभी तक ईडी के जाल में 24 कांग्रेसी हैं, 19 टीएमसी के नेता हैं, 11 एनसीपी के नेता हैं और ये आंकड़ा 2022 का है। हो सकता है इसमें और आगे बढ़ गए हों। आरजेडी <clears throat> और अन्य पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं की भरमार भी है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, इनसे कम है, लेकिन इन्हीं पार्टियों के नेताओं को केवल ईडी घेरती है, सीबीआई घेरती है, IT घेरती है। लेकिन इसमें कुल टोटल 118 विपक्ष के थे। अगर देखा जाए 2022 के आंकड़े इधर और बढ़े हैं, छः इधर उधर के जरूर हैं और छः जो इधर उधर के हैं उसमें भी बीजेपी का कोई नहीं है। कोई प्रोफेशनल है, कोई आ, कामगार, आ, कोई कोई उपक्रम चलाता है, कोई छोटा मोटा काम देखता है, इस तरह के लोग हैं। यूपीए के दौरान केवल 26 थे, इसमें 14 राजनीतिज्ञ थे। तो ये स्थिति थी दोस्तों। अब मेरा ये कहना है कि ईडी के जरिए जो चीजें इस वक्त कराई जा रही हैं, ऐसा लगता है कि ईडी जो है इलेक्शन मैनेजमेंट का एक टूल बन गई है। इलेक्शन मैनेजमेंट का टूल मैं इसलिए कह रहा हूं कि 2024 के चुनाव के लिए ऐसा लगता है कि अब पुराने एजेंडे को बीजेपी रिपीट नहीं कर सकती, वो विकास की बात नहीं कर सकती, वो गुजरात मॉडल की नहीं बात कर सकती, क्योंकि लोगों ने देख लिया कि विकास का क्या मतलब है। विकास का मतलब यह है दोस्तों कि अगर वेल्थ लिस्ट देखा जाए देश की, तो इस वेल्थ लिस्ट में 2013 में एक उद्योगपति जिन पर हाल में बहुत विवाद हुआ है देश में, वो 22वें नंबर पर थे, 22वें नंबर पर। ये मैं फोर्ब्स वेल्थ लिस्ट की बात कर रहा हूं। और जो रिच लोगों की, धनी लोगों की लिस्ट होती है, उसमें मुकेश अंबानी नंबर वन पर थे और वो 22वें नंबर पर थे। 2022 में जो लिस्ट आई सबसे रिचेस्ट लोगों की देश के, उसमें वो महाशय नंबर वन पर हो गए, मुकेश अंबानी नंबर टू पर हो गए। और विकास का आंकड़ा, विकास में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, मानव विकास मानव विकास सूचकांक, उसमें 2022 में भारत जो है 132 पर आ गया, यानी 132वें नंबर पर आ गया दुनिया में। और एसडीआई में इसी मानव विकास सूचकांक में वह दो एक सौ नंबर पर था 2010 में। यानी जो भारत 2010 में 119वें नंबर पर था, उसका इतना विकास हुआ कि वो और नीचे गिर गया, वो 132वें नंबर पर आ गया। ये तो हाल रहा। लेकिन बिलियनायर्स जो हमारे हैं, वो बिलियनायर्स बढ़ गए। तो दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि ये कुल मिलाकर मंदिर बुलडोजर और ईडी का चुनाव होगा। याद रखिए, आज मैं कह रहा हूँ 11 मार्च 2023 के इस दिन आज मैं NewsManthan में आपके सामने ये कह रहा हूँ कि 2024 का लोकसभा चुनाव मंदिर अयोध्या का, बुलडोजर और ईडी, इन्हीं के बल पर चुनाव लड़ा जाएगा और कहा जाएगा कि देखिए मंदिर भी बन गया अयोध्या में, अयोध्या का मंदिर जनवरी 2024 में खुलेगा, ऐसा कहा गया है। बुलडोजर जो उत्तर प्रदेश में चल रहा है वो असम तक पहुँच गया है, असम तक। अब चूँकि साउथ में उनकी सरकारें नहीं है, एक सरकार अभी बची है कर्नाटक में, पता नहीं उसका भविष्य क्या होगा, इसी साल चुनाव है, तो इसलिए दक्षिण में अभी तक बुलडोजर नहीं जा रहा है। तो कुल मिलाकर जो हिंदी भाषी प्रदेश हैं, और मैं कहना भूल गया, मध्य प्रदेश में भी बुलडोजर चलाया जा रहा है, तो बुलडोजर के बल पर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों को इतना टेरराइज किया जाएगा और उसका टेलीविजन पर इतना ज्यादा प्रचार किया जाएगा कि बुलडोजर की जो मार है उसके जरिए मेजॉरिटी कम्युनिटी को मोबिलाइज किया जाएगा, पोलराइज किया जाएगा, पोलराइजेशन की politics की जाएगी, ये लगता है। और तीसरा, ये जो ईडी है, इसके जरिए CBI-ED-IT जितनी केंद्रीय एजेंसियाँ हैं, इनको उन लोगों के खिलाफ उतार दी जाएँगी जो लोग भारतीय जनता पार्टी के सामने सरेंडर नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज हमारी यही बात यहीं पर हम खत्म करते हैं अपनी बात कि ईडी का चुनाव होगा, ये मंदिर का चुनाव होगा, ये कुल मिलाकर के बुलडोजर का चुनाव होगा। इन्हीं तीन के बल पर सत्ताधारी दल 2024 का चुनाव जीतना चाहती है। देखिए होता है क्या। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।